हेलो एव्रीवन स्वावत आप सभीगा हमारे यूटूब चैनल एनसके ओटो वाइल्स में दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको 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 ब्येसिक्स पल्सर एक से पच्छिस के साइशेंट सेंसरों कैसे बाइपस करना है मतलब इस सेंसर को आपको कैसे डारेक्ट कर सेंसर खराब हो जाता है तो आपकी आगे नहीं बड़ेगी जैसे आप घाल में गीर ढणों तो गाली एकदम बंद अखैंगी इंजेन एकदम कटऊ आफोजाएग गीए huh काम नहीं करना है झाल लुक आइक बतन चैनल पन्न अपनन प्रेस करना है तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो वीडियो पर एंटक बने रहों दोस्तो इस सेंसरा काम होता अगर आपकी गाली का साइस्टेंड लगा हुआ रह जाता है तो आपकी गाली आगे नहीं बढ़ेगी जैसे ही आप गाली में गेर डालाओ गाली एकदम बंद हो जाएगी गाली का इंजन एकदम कट ओफ हो जाएगा जब तक आप गाली का साइस्टेंड नहीं हटाओ तब तक गाली आगे नहीं बढ़ेगी दोस्तो, पहले मैं आपको side stand वाला sensor check करा देता हूँ दोस्तो, आप देख सकते हो, side stand लगा हुआ है गारी इस time neutral है अब मैं गारी को start कर देता हूँ गारी इस time neutral है, side stand लगा हुआ है अब जैसे ही मैं गारी गेड़ डालोगो, गारी एकदम बंद हो जाएगी इस गाली का sensor बिल्कुल सही काम कर रहा है दोस्तों in future अगर आपकी गाली का side stand वाला sensor खराब हो जाता है डेमेज हो जाता है या कोई भी condition हो सकती इस sensor काम नहीं कर रहा है आसपास ना तो कोई service center है और ना ही कोई mechanic है या फिर ये sensor market में short है sensor नहीं मिल दा है तो इस condition में आपको इस sensor कुछ time के लिए permanent नहीं कुछ time के लिए sensor कैसे direct करना है मैं आपको बता देता हूँ ये है side stand sensor कपलर आपको इसे open कर लेना है जो कपलर गाली की wiring में से आ रहा है उसमें 3 wire है pink, yellow, red आप देख लो अब आपको एक छोटा सा wire लेना कुछ इस type का आपको इस wire को yellow और pink wire को आपस में मिला देना है आप इसके wire भी देख लो इस तरह से अब ये sensor direct हो चुका है मैं आपको check करा देता हूँ दोस्तों मेरे आपसे request है इस sensor को आपको permanent direct नहीं करना है कुछ time के लिए करना है permanent direct नहीं करना है ये sensor आपकी safety के लिए काथ ज़्यदा अच्छा है size stand हटा हुआ है गाड़ी gear में है आप देख सकते हो अब अगर मैं इसका size stand लगाऊंगा तो गाड़ी बंद नहीं होगी engine cut off नहीं होगा आप देख सकते हो गाड़ी बंद नहीं हुई engine cut off नहीं हुआ sensor direct हो चुका है लेकिन दोस्तो मेरी आपसे request है इस sensor को आपको permanent direct नहीं करना है कुछ time के लिए करना है permanent direct नहीं करना है दोस्तो यह sensor हमाई safety के लिए काहिदा अच्छा है क्यूंकि अगर चलती गाली में size stand लगा हुआ रह जाता है और वो किसी चीज़ से ठकरा जाता है तो आपको और आपकी गाली को भारे नुकसान हो सकता है दोस्तो यह जानकर यह आपको पतंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरू कर देना और चैनल अपन नहीं हो तो चैनल को सब्क्राइब और बलाइकन को प्रेस कर लेना ताकि एसी ही informative वीडियो आपको आगे ही मिलते हैं आपके YouTube पर और अगर आपका कोई डाउट हो कोई सवाल हो तो मैंती कमेंड बॉक्स ज़रूर लिखिए गुद्बाइब